हलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल यहू बाबापे यह हमारा जावस्क्रिप्ट कोर्स से लेटिट 48 टुटोरिल है और इस कोर्स में आप एरे के कॉनकेट और जॉइन नाम के फंक्शन सीखने वाले हैं यहाँ पर देखिए जैसे हमारे पास एक एरे है ए नाम का वैरेबल है जो उसमें हमने एक एरे बना रखा है और उसमें तीन नेम दे रखे हैं यहाँ पर आपको दिख रहे हैं संजे अमन और रह्मान और आपके पास एक दूसर वैरेबल भी है वो भी एक एरे ही है और उसमे है कि इन दोनों को जोड दिया जाए और एक array बना दिया जाए या आप कह सकते हैं इन दोनों को merge कर दिया जाए तो इस merge की option के लिए हमारे पास यहाँ पर array में एक function आता है जिसका नाम है concat, concat का मतलब होता है concatenation, concatenation मतलब जोडना दो strings को या दो arrays को, तो आइए देखते हैं इसे practically, यहाँ पर देखिए हमने HTML का एक document बना लिया और यहाँ पर हमने एक variable ले लिया ए और उसके अंदर एक array बना लिया है अब मैं यहाँ पर इसको concat करना चाहता हूँ एक दूसरे array से, तो concat करने के JavaScript के अंदर कहीं तरीके हैं, मैं आपको सबसे पहला तरीके से दिखाता हूँ देखिए, यहाँ पर जैसे मैंने ले लिया variable b, और इसमें मैंने सीधा ही concat कर दिया a.concat, मतले कि a जो है हमारा array है, उसका concat function यूज करे और उसमें यही पर दो values डाल देते हैं, एक value जैसे मैंने डाल दी राहूल और दूसरी यहाँ पर डाल दी जैसे current, यहाँ पर दो name ले लिए मैंने, राहूल और करन, अब मैंने यहाँ पर इसको print करके दिखाता हूँ variable b को यहां पर देखिए मैंने B लिखा और यहां पर मैंने फाइल को save किया एक्सल में यहां पर contact लिख दिए concat ने लिखा तो यह correction कर लेते हैं और यहां पर देखिए यहां पर जो हमारा निया variable जो B है वो concat हो गया A और B के साथ यहां दो arrays का merge कर दिया हमने यहां पर देखिए यहां पर पहले array यहां तक था और दूसरा array जो हमने यहां पर बनाए B तो यह दोनो अब यह total जो है यह array यह B की value है तो एक तरीका तो यह था कि javascript के अंदर concat को use करने का मैं आपको दूसरा तरीका दिखाता हूँ मैं यहां पर square prices ले लेता हूँ और यहां पर देखिए हमारे पास दो array है अलग-अलग एक A है और एक B है दोनों array है अब मैं इन दोनों arrays को जोड़ना चाता हूँ मतलब की concat करना चाता हूँ तो उसके लिए मैं यहां पर क्या करूँगा मैं यहां पर एक variable C ले ले लेता हूँ या कोई और नाम का भी variable ले सकता हूँ तो यहाँ पर इन दोनों को concat करना है तो उसके लिए मैं करूँगा a.concat और यहाँ पर लिख दिया b जिस variable के साथ मुझे करना है मैंने file को save किया और यहाँ पर actually मैं c लिखना है मैंने file को save किया यहाँ पर दुबारा से यहाँ पर वही गलती फिर से होगी है concat लिखना है concat यह देखिए तो जो c है वो अब एक array बन चुका है जो merge करके बना है a और b की values को यहाँ पर देखिए अगर यहाँ पर मैं a की side पर b लिख देता तो b की values पहले आ जाती राहुल और करन और संजे अमन और रह्मन उसके बाद आती मैं जावा स्क्रिप्ट के अंदर दो ही array नहीं मैं जितने merge यह array को merge करना चाहूँ उतनों भी कर सकता हूँ देखिए मैं एक array और मना लेता हूँ यहाँ पर variable d करके और इसमें मैं दो values और ले लेता हूँ एक तो मैंने ले लिया नेहा और दूसरी मैंने ले ली value महिमा अब मैं इन तीन जो arrays हैं a, b और d इन तीनों को merge करना चाहता हूँ तो उसके लिए मैं यहाँ पर c नाम के variable में पहले मैंने a के साथ concrete किये b को फिर यहाँ पर coma लगाके लगा दिया d मतलब कि जो a है उसमें यह दोनों concrete हो जाएं b और d की values और यहाँ पर मैंने c को print कर दिया और यह देखिए यहाँ पर हमारे पास एक निया array आ गया है जो c में और जो तीन variables की value को जोड़ के बना है मतलब कि concrete करके a, b और d की values को अब यहाँ पर हम बात करते है array के एक नए function जिसका नाम है join उसकी यहाँ पर देखिए हमारे पास एक variable है और इसके अंदर multiple तीन values आ रही है अब आप चाते हैं कि यह तीनों values एक ही value में convert हो जाएं मतलब कि एक ही string बन जाएं और उसको जब आप show कराने लगें तो आप उसके बीच में चैसे यहाँ पर मैंने example के रूप में दिखाया आपको यहाँ पर hyphen लगे हैं यहाँ आप इदर space देना चाते हैं यह कुछ और देना चाते हैं वो भी आप दे सकते हैं यह एक value बन चकी है अब यहाँ पर इसे एक variable की value डिलीट कर देता हूँ जैसे d की और यहाँ पर भी कोई simple concat कर देता हूँ यहाँ फाइल सेव की देखिए यह तो join यहाँ पर concat होई रहा था अब इसकी next line में मैं इसको join करता हूँ तो उसकी लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा मैं एक variable ले लेता हूँ जैसे d उसकी अंदर मैंने c.join लिखा और इसमें यहाँ पर मैंने यहाँ पर जैसे double quotes लगा गए इसमें space दे दी अब मैं यहाँ पर इसको print कर लेता हूँ तो मैं यही वाली line जो उपर copy कर लेता हूँ document.write की और यहाँ पर मैंने simple value जो print कर दी डी की और यहाँ पर मैं चाहता हूँ थोड़ा सा break लग जए मैंने दो वर break का use किया मैंने file को save किया और यहाँ पर देखिए यहाँ पर यह एक string बन चुका है जो d है वो कोई array नहीं है वो actual में एक string है जिसके बीच में अलग-अलग values के बीच में space आ रही है आप इन space की जगह पे आप जैसे slash डालना चाहिए वो भी आप डाल सकते हैं मैंने file को save किया और यह देखिए यहाँ पर slash आ गए है आपको दिख रहे होंगे यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर कोई और sign डालना चाहूँ वो भी मैं डाल सकता हूँ जैसे मैं hyphen वगरा use करना चाहूँ यह देखिए hyphen आ गया मैं dollar लगाना चाहूँ dollar भी लगा सकता हूँ यह देखिए तो यह एक string value है मैं यहाँ पर break भी लगा सकता हूँ मैंने file को save किया और यह देखिए break करके यह सारा एक एक लाइन में आ गया है मगर यह सारी एक ही value है ना कि अलग-अलग values है क्योंकि d जो है इस समय एक string बंद चुका है पिछले video tutorial में आपने यह array के कुछ methods किये थे इसमें आपने concat और join किया है अगली video में हम slice और supplies कवर करने वाले हैं तो उस video को देखना मत भूलिए अगर अच्छा लगा है तो video को please like करना मत भूलिए अगर आप ऐसे ही regular updates चाते हैं तो हमारी channel yahoo baba को subscribe करना मत भूलिए